नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स लिए सब्सक्राइब के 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 लि झाल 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 तुम्हारा भला करेगा अरे दाम निकाल दाम अरे भाईया दाम कहां से लाओं ये आप जैसे भागेशाली घरों से आटा दान मिला है पका के खाएंगे और अशिरवाद देंगे आपने अरे जा जा आशिरवाद वाली यहाद धन्दा लेके बैटे है सदावरत नहीं खोला है जा जा मा मा तुम्हें बर्तनों के जरूरत है ना हाँ भई दाम दिये बीना बर्तन कॉन देगा भई अरे मिया दाम के नाम में कृिष्ण का नाम बस एक बार प्रेम से बोलो राध हे कृष्ण बस मिया मुझे मेरा दाम मिल गया मेरे नात का नाम वही खरे सिखरा दाम है एक कालिया देखा गोरा के धन्वे का? बच्चू भगत बनके धन्दा करने बठा ये सदावरत खोला है लो माई अगवान तुम्हारा भला करे राधे कृष्टन राधे कृष्टन राधे कृष्णा बोलो अरे भक्तानी तेरा भरताद जो राधे कृष्णा रठता है ना सो बहुत हुआ तु घर का काम कर जा बाबी जी घर की काम तो मैं पूरे कर चुकी आरे रे रे एक तो हराम खोरी करती है और डेर हाथ चीप चलाती है ये रसवई में बरतन जो बीना मंजे पड़े हुए हैं कूंडे में पानी तो एक बून नहीं मेरे कपड़े धोने बाकी है सब करेगा कान तेरा बाप बाबी ज अरे रे रे यू आखे भार फार के मेरे सामने क्यूं घूर रही है मेरी सूरत देखी नहीं तुने ले हाथ में जाड़ू आंगन को बू wonder क्या में की जागीर को हड़क लिई मेरे बापने के टपर टप इस तरा आंसु बाहार ही है काकी अरे अब रहने भी दे काकी के सगे हैं अब अरदार जो इस बांज की पास कहा तो तरे पैर दोर दूंगी पैर घर में एक भगत राव तो भॉंकता ही है उसके सब तुझे भी ये राधे किष्ण, राधे किष्ण का लग गया है रोग अरे मुरक, धगवायन का नाम ले तो तेरा भी भला हो जाए तो अपना और अपने भाई गोरा का ही भला कर लो अपने घर में भगत जमा करके भूखी नहीं मरना है मुझको, समझे ना राधे शाम लो आगे, आगे ये तुम्हारे भगत, राधे शाम की कमाई करके येळो भादी इतने ही? येलो, तुम्हारा भाई बर्तन बेशनी कैया था तो गाड़ी भर बर्तन ले गया था, जिसके कमाई इिसी हुए कहती हूँ तुम्हारा भाई धंदा करने को नहीं, सदावर्खख खोलने वहाँ जाता है और जाते जाते अपने भगवान को लेते जाओ संग में भावी, भावी, तुम मुझ से जो चाहे कह लो, पर मेरे सादु संतों से कुछ न कहो ना कहूं तो तुम्हारे इन भिखारियों की मैं यहां बठा के पूजा करूं, आर्ती उतारूं इनकी साधु संतों के पएर अपने आंगे नाएं, ये तो प्रभु की दया से मिखे ऐसी प्रभु की दया रखो अपने पास, अब दोनों भाई भगवा पहन के बाबा हो जाओ, जिससे मेरी फिकर मिख जाए अरे जोगणो, निकलो मेरे खासे बाहा, ढून लो कोई धर्मशाला गोरा भगज, जैसी भगवान की इच्छा, हम तो साधु लोग है, भोजन मिला तो ठीक है, नहीं तो भगवान का नाम लेके चले जाएंगे जै शिव शंभू, जै शिव शंभू, जै शिव शंभू अरे बापे, सारे गां के कुवारों को मिले गई चोरू, साथ साल से सगाई हुवी, लगन का ना आया ओरू, शादी का नहीं चोरू, नहीं आई चोरू आगए आगए वो जगमका तीवी, गागर लिये, मटक तीवी, चटक तीवी आ पहुची मेरी मोने, ओ चुसने वाली मेरी राने इस कौरे गारे को खून खून के तो मेरी तांगे तूटने लगी है, एक आगगा पानी डाल दे तो कौरा गारा कुछ भीग भीग के ना पतला हो जाए अरे केशो कलदार, वियास से पहले गारे में पानी नहीं डालते, अजी हो अभी तो अपनी सगाई हुई है, फेरे पढ़ गए तो पानी पानी कट डालूँगी पर कुवारे पन के कारण यूँ ही कोरे कोरे कहों तक रहेंगे जरा इधर तो आना रानी पतला कर दे पतला कर Systems मेरे साम cannabis यू कान AH बना गान मांगने कोखरा है तुझे मेरी मा देख लेगे तो पhtले ही देख ले तेरे मान जवानी में तेरे बाट को भी कई गालिये होंगे कई गालि मेरी गङ रोमाद कार दो आलदानी होंगे कया करो क्รेकwie अरी मेरी रानी गढ़्धे वाली गागर यू ही पड़ी रहने दे, तू हाथ में ये घंडा और मुह में चुसी लिए चली जा घर रानी, माँ मेरी माँ केश हो मेरी माँ तेरी माँ तो चली जा, मेरे घर में नहीं तो तेरी गड़े वाली का अगर तेरी मा जो देखी कि ना तो मेरा नया हंडा भी लेलेगी चली जा जट से चली जा घर में रानी है मेरे जम जैसे जम आई बोलो मेरी ससुर बिना अखंड स्वागन सासु बिगड़ी भड़की भगतानी मुझे गंद मिली है कि मेरी रानी यहीं कही है नहीं सासु तुम्हारी नाग में नकली गंद आई है तुम्हारी रानी गई लेने पानी कच्व उसे ले गया तानी नहीं है मेरे पास तुम्हारी राने नहीं केशव यही तेरे वरिंदावन धाम की कुंज गली में कहीं फूली भटकी आ गई है बोल, बोल, केस का नम तले छिपा रखी है ऐसे मुझे सोटे से धमकाऊ मत, यह बीजे गारी में पढ़ गया तो बेकार हो जाएगा यह देख्लो ना आंके ले खड़ खड़ बांसरी बजारो यह गागर यह किस गोरी के भूल से रहगी केशव यह गागर तो मेरी है यह तुमारी कैसी होगी, यह तो गड़ वाली है आरे तो गड़ा इसमें तूने किया है बाकी मेरी गागर तो बिल्कुल नहीं थी विखारीव सादूसंत्र ले आता है घर में जैसे यहां सदावरत खुला हुआ है अरी सदावरत खोलने वाले हम कौन हैं वही भगवायन सबको देने वाला दाता है हाँ हाँ मुझे पता है तुम मो बंद करके खालो चुक्के से हाँ बखबख किये बिना बहुत अच्छा अच्छा और उतरता नहीं गले से क्या भाया कालू हाँ तू तो मेरे भाया लेखी दू तुझे पेट भर के खी खाले हाँ खाई बगएर सूख सूख के एकदम बबूल के टूंट जयता हो गया है मापू मेरी मा तो मामा को खूब जी भर के खिलाती है और काका को तो अरे तेरा वो काका गया चूले में खाले सीदे बैठके अरे भोजन से ही उटकर चले गए मेरे नाथ, सुदामा के तांदुल, विदुर जी की भाजी और शबरी के जूटे वेर खाये थे इसी भाती ये प्रसाद स्वीकारो नाथ हरे कृष्ण गंगा ये प्रभु का प्रसाद ले अन्य से तो एकी समय की भूग मिटती है ये उन प्रभु का प्रसाद जन्म जन्म की भूग मिटा देगा एक बार प्रेम से कहे हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण हृ। पारी ओमयी पनुषो की खरीका जालती हो वाकी आओ पेचा आओ तुम रो रही थी न काकी भूख लगी है न मैंने भी नहीं खाया ले तुझी खाने में खिलाओ नहीं तुम्हें पहले में खिलाओंगा बोलो काकी एक बार पेम से बोलो हरे क्रिश्ना हरे क्रिश्न काका बोलो एक बार हरे क्रिश्णा हरे क्रिश्न हरे क्रिश्न तो बोलो हरे क्रिश्न मंगल कहां गाओ बैट बीटी, काकी, मैं तुम्हारा बेटा हूँ ना मैं तुम्हारे पास ही रहूँगा, मेरी मा मुझे बहुत मारती है अरे तेरी मा मर जाए, बांच कहीं की, बे हया मेरे बेटे पर जादू करके मुझसे चीन के मा बनना चाहती है अरे यहां पर चोरी छुपय खा रहे हो, अरे घर में बैटके ठीकाने सिखाते के तुम्हारी मा मर जाती है, अराम करो भापी जी, हमें जो कहना चाहूं सो कहलू, मेरे बाप आपने तुम्हारा क्या भी गाड़ा है आई मा, यह तो मेरे सामने बोलती है, शरम कर कल मुही, यह तो कुमार का आवा ही भीगड़ा कहा हो आजी हो भगत के भाई अधी रात इस तरह क्यों गला भाड रही है, अरे गला न भाड़ू तु क्या अपना सिर्फ होडू, जरा देख लो अपने भाई भावी के धंदे, अब तो इस घर के अंदर डाल रोटी की चोरी होने लगी है, डाल रोटी की अगर साथ दिन बे भूख होना, तो गोरा या गंगा खाने पर नजल ना डालें, एक दिन भगवान के यहां जाना है, जरा तो भगवान से ड़ा कर अजी बहुत हुआ, तुम्हारा भगवान जो तुम्हें रास्ते में मिलेना तो कह देना उसको, कर ले जो करना चाहे अरी तिरी बातों से तो भगवान तक दूर भागेंगे, भाई गोरा, तुझे जानता हूँ, तेरा हुरदय तो भक्ति के रंग से रंगा हुआ है, पर तेरी भावी को कैसे समझागें? कहें देती हूँ हाँ, चल मंगल चल दुखी ना हो, इस गर में भावी ही रहेंगी लो संभाला अपनी माया पुंजी, निकल जाओ मेरे घर से बाहर मेरी माया पुंजी, सारी सुकसंपत्य तो पुरली धर के चरणों में है बस दाया करके मेरे भगवान मुझे ले लेने दो यही पठेहरो, तुम्हारे हीरे मोतियों के खजाने को मैं अपने हाँ से दूँगी, समझे न बढ़े भाहिया, आपको छोड़ जाने को मन तो ने पर क्या करो, इस घर का अनिजल पूरा हुआ, पूरा हुआ गुरा यह लो, कले मिल रहे हैं, रामलक्षमन भाई भगात राज, अब बहुत हुआ, आओ यहाँ पर, यह लो अपने द्वार का धीश जो, अब सोने का मंदिर बनवा के पधरवाओ तो मैं जानू, समझ गए गंगा, भाभी के पैर छूलो आरहे, इसकी कोई जरूवत नहीं है, तुम लोग यहां से तलते हो तो मैं ही पैरो को छूलू चलो गिरभर गोपाल जहां पे तुम मुझे ले जाओगे, वही जगे वैकुंट से बढ़के होगी तुम ही मेरे हीरा मोती के हार माधव, तुम्हारे जहां पैर पढ़ेंगे, वही मेरा गोखुल और विंदावन हे जीस ने संसारी माया मोह छोड़ा गोराने देखो विठल कभू से नासा जोड़ा भगत ने देखो अपने हरी से हेत जोड़ा हे जी इसने संसारी माया मोह छोड़ा गोराने देखो विठल कभू से नासा जोड़ा जूठे सब नाते रिष्टे जोठा सब कुटुम कभीला सबसे गोराने मुख मूड़ा माटी घड़ते घड़ते रे माटी के पूतले ने काची काया का मोह छोड़ा गोराने देखो विठल कभू से नासा जोड़ा जहरेले जग के सागर से इसने मीठा हरी का रस्न चोड़ा थे तज के पंधन सारे मन में लगन धारे अपने प्रभू के पास जोड़ा गोराने देखो विठल कभू से नासा जोड़ा शाम की मूरती को मन में बसा के प्रम शबत मुख से जोड़ा थे लाख चोड़ासी के बंधन जो पांधे से जाल जन जाल को तोड़ा गोराने देखो विठल कभू से नासा जोड़ा प्रम देखो अपने हरी से जोड़ा कहता हूँ तु गदे पर बढ़ जाती तो तेरा क्या बगड़ जाता अगर मैं बैठती तो गदा नहीं बढ़ जाता क्या मतलब मैं तेरा बोज उटाओ तो मैंनी बढ़ जाओ तो देखो अरे गोरा-भगद तुम यहाँ मेरे भाई जरा सी बाद से अपना गाउं छोड़ देते हैं भाई भाईया तो भगत हैं पर तुम पूट ले ले के कहां चली चलो चलो गाउं चले केशव जिस घर से हमें निकलना पड़ा हो हम कैसे रह पाएंगे भाई अरे घर से तो उस खड़ी भावी ने निकाला है ना रावन के वंश्की हिनकुष्की सगी उसने तुम्हें घर से बाहर निकाला है ना पर मैं तो जिन्दा बैठा हूं ना बल्वान पहलवान केशव परजापुति परकेशव कहां पर रहेंगे भावी तुम भगवान के बरोसर हो ठीक है ना हाँ मेरे काका परवत पतेल का घर तो खाली है तुम अपनी मूर्ती पधाव चल के वहाँ जमा दो अपने चाक को वहाँ जय द्वार काधीश परकेशव नहीं तुम्हें मेरी का समय चलो चलो भगवान की स्थापना हो गई अब तुम चलाओ चाक को अपने करवी जी ठानी ने तुम्हें घर में से निकाल बाहर किया ना जिसका नाम करवी है ना वो तो कभी मीठी होगी ही नहीं छे मैने दूद शेकर में भिगो के रखो रहेगी कडवी की कडवी अरे हाँ हाँ मैं तो कडवी ही हूँ पर तुम सब जो मीठी मिश्री बनी हो न ये अच्छी तरह जानती हूँ अरी ए कडवी भावी मू समाल के बोलना हाँ अरी मुझे भी कुछ कम न समझ तेरे चोटी काटकर बेरी की जाडी की तरह चिंजोड न दी तो हाँ मुझ बंद कर बड़ बोली ए इस भक्तानी को लेकर मेरे संग बैर करने आई हो ये अच्छा नहीं ठीक है यहां तो कुछ नहीं बोलती पर मैं एक दिन निवट लूँगी बांच कहीं की सफियागी सुनोज आई पाले करणी फटन पर्ली तक अब यहांसे सीदरे मुएं चल जा नहीं तो एक मैं बूरता हो जाएक तेरा अब एक कड़्वी यहां तो मिधा घल्वे अपनी चुहे की पूंच जैसी मूच बरोड मत, याद रख एक हाथ पड़ा तो लोड़ पोड हो जाएगा, गोरा भगत का घर बताओगे, आओ आओ सेट, तुम्हें क्या चाहिए कहो, चौरी के मटके, चौरी के मटके हम से बढ़के शगुन वाले तो रंगता ही नहीं कोई पर मटके तो मुझे गोरा भगत से खरीदने, गोरा भगत क्या से? वाव वाव वाव, गोरा भगत से बढ़के चौरी के शगुन के मटके यहां कोई नहीं बना पाएगा, इन लोगों के बनाए मटके तो शम्शान में काम आएंगे या ताड़ी भरने के काम आएंगे, चल तेरे चौरी के मटकों को ठीक रेना कर डालूं तो मेरा नाम कालू नहीं, मुझे भैसा काई गया साला यह देखो, इनका नाम चौरी के मटके हैं भाई, चौरी से बन जाए ना तो व्याता का मन फिर से फिरे लेने को मचल जाए, ऐसे चितर बने हैं इन पर इलो भगत, समालो अपने ग्राहक को, अब मैं चलू जये शिरिकिष्ण बहें यह देखो मटके, शगुन के मटके, शगुन के मटके, बाकी के तो मरगट के हैं, मरगट के बोलो सेठ, मैं आपके क्या सेवा करूँ गुरा भगत, मेरी एक लोती लाजली लड़की है, उसका लगन मंड़ तुम्हारे हातों से घड़े मटके, चौरी में बात के बेटी ब्यानी है सेठ, मटके घड़ते तो सारे एक जैसे ही हैं, सारी मिट्टी तो धर्ती की, जहां से खोदो, एक जैसी ही निकलेगी उपर के चित्र हवश्या लग है, इतना ही फरक है यही बात है भगत राज, फरक इतना के स्वाती नक्षत्र की गिरी बून सीप में गिरे तो मोती बने, अगर साब के मुँ में पड़े तो जैर इस जहर या अमरित दोनों के स्रिजनहार तो एकी है, मुरली मनोहर, गोवर्धन के रिधारी मेरे वो शाम लो सेठ, यह चाओरी के मतके, मेरे मालिक के आशिरवाद के रंग से रंगे हैं, प्रभु बेटी का सुहाग अखंड रखे लो भगत, चाओरी के मतकों का मोल, सोने की महरे हैं नहीं सेठ, मैं चाओरी के मतकों का मोल नहीं लेता नहीं मत कहो भगत राज, यह आपको जरूर लेने पड़ेंगा नहीं सेठ, मैं तो कभी चाओरी के मतकों का मोल नहीं लेता नहीं भगत राज मेरी इतनी बिंती माननी पड़ेगा ये सेट नेरा अकल का दुश्मन है गुर नना कह रहा है तो भी वो सोने की महरें दे रहा है अरे मंगल तु चला जा ये सेट जो दे ले लेना तु हाँ सेट धूल के मैनत करने वाला हूँ इन सोने की महरों का क्या करूँगा नहीं सेट तो फिर बेहन मेरी तरफ से तुम्हारे कपड़ों के लिए कपड़े तो हमें देने चाहिए बेटी के विवा के इसके बदले कन्या के देहज में से मैं उन कपड़ों में हिस्सा बटाओं बेटा, जरा यहां तो आओ, बेटा, ले, मेरी तरफ से तेरी शादी हो, इसके लिए अभी से भेड़ देता हूँ मंगल बेटा, हम नहीं ले सकते कह तो, चौरी के मट्के हम बेचते नहीं लो सेट, हम नहीं ले सकते ये भेड़, धन्य भगत राज धन्य एक घर में सब के सभी सोने से सवाय हैं, बेटा, रख ले, तेरे घर कोई सादू संत लोग आए तो भोजन करा दे, सेट, आप जीत गए हम हार गए, ले बेटा मंगल, इसे अनुक्षेत्र के कलश में डाल दे, राधे क्रिष्ण, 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 डाला जी, मटकों को तोड़ दो, हाँ आप फोट डालो बटके, डाला जी, पहादें के मटके भर पहुंदे रहे हाँ थोड़ा, थोड़ा हो होड़ा, थोड़ा मरी के मठके नहीं नाश हो जाए खाले के BчC ऐसे सुंदे मत्के क्यों फूढ रहा हा बद्माश महाजान, लेजा आपने चवरी के मत्के आजाओ, महाजान, लेजा आपने शगुन के मत्के तोड़ो हड़ी पल सब zus, नीश कप्यं काल 앉, कल लुटे, तेरे काले करम तेरे सामने आए कार आजाओ हमें, भागे वोबने, यहाज़ा महार काके जाओ, मत्के फोड़ने आ थे मक्के फोड़ने आ थे या ? ले ख़़ भूर। बोलो महाजन। ! जय द्वरकधिश ! तुम्हारे द्वरकधिश की मानता मानी है ! मेरी आशा पूरी करे ! तुम्हें तुम्हारे भगवान संचे जन्द ! जरबता क्या आशाद हुई गए ? एक ही आशा है ! इस घर में पालनभंदे इतनी... संतान हो तेरे, इस वास्ते द्वारकधिश की मानता मानी है नात, इस्तरी हमेशा ही भगवान से यही प्रार्थना तो करती है कि उसकी गोधरी भरी रहे, घर के वंच की पेल बढ़े पच्चे के बिना इस्तरी जिमन ब्यर्थे गंगा, धीरज रख, द्वारकधिश की यात्रक करेंगे मगर प्रभु के सामने संतान की प्रार्थना तुझे ही करनी होगी, मैं नहीं मांग सकता चल, तू भी अब खाना खाले दारे विक्षु बाहर निकलो, अंदर भोग लगाए जा रहा है चलो गंगा, भक्ति तो खांडे की धार है यहां तो प्रभु के आंगन से उत्सब में आये हुए भक्तों को निकाल रहे हैं मगर मेरे नाथ तो दयालू है, दया के सागर है है पाखंडियों को करे निहाल और गरिबों से रूठा फिरे है पर तेरी लीला अपरंपार अरे तो है कौन समझावे सावरा गंगा तू तो खाले नहीं सुन यो हरीके दर्शन के हट न कर श्रावन मास है आये हुए भक्त लोगों की भीड क्रिश्न जन्म के दर्शन पाने मंदिर में भीर उमर रही हो वहां हम जैसे गरीब गुर्बा मंदिर के द्वार तक क्यों कर जा पाएंगे ले जितना कर खा ले ने भगद तुम भूके रहो मैं खाओ भगद तुम्हारे समान भक्ति और भगवान की महिमा नहीं जानती मैंने तो ब्रत लिया है इन सुके रोटियों का प्रसाथ प्रभु का भूक लगा के फिर खाओंगी बस भजा के सामने ध्यान लगाई बैची हूं देखती हूं कब तक दर्शन नहीं देंगे वो देंगे जरूर दर्शन देंगे गंगा मेरे गोपाल तो दयालू है बस द्वार काधीश के नाम के धुन मन में लगा गंगा मैं राधेशाम राधेशाम विठ्थल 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 राधेशाम रादे शाम, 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 रा रादे शामा रादे शाम देशा, मरा देशा, दिखल, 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 दि आइसे खाओं बताओ घडवया सुनो ठाकुर जी नहीं हो घडवया सुनो ठाकुर जी नहीं हो जा सोदा के हेत और गोपियों के प्रीत बिन अस्वन अखियां लिगो जा सोदा के हेत और गोपियों के प्रीत बिन अस्वन अखियां लिगो ये फूल मन बिरते मुझे काटों से चुपते हरे आरती से जला जला जाओ रे घडवया मैं तो प्रभु हो कि नहीरे पुजाओं फ्रवया सुनो खाकर जी नहीं हो जाने दो जट मुझे जम न किनारे वहाँ प्रज में बासुरी बजाओं जाने दो जट मुझे जम न किनारे वहाँ प्रज में बासुरी बजाओं हे रच नहीरास मोहे कुझ की गलियों में पाखंदियों से ना पुजाओं रे घडवया मोहे प्रभु हो कि नहीं रे पुजाओं ओ घडवया सुनो था कुर्ची नहीं हो सोने के थाले औरे चपन पकवान ये भगत को छोड़ कैसे खाऊं सोने के थाले औरे चपन पकवान ये भगत को छोड़ कैसे खां खे फोले भर मानव की छुपड़ी में जाके वहां सुखी दो रोटियां में खाऊं रे घडवया मोहे प्रभु हो कि नहीं रे पुजाओं घडवया सुनो खाकर जी नहीं हो के तब होके नहीं रे पुजाओं रे घडवया सुनो खाकर जी नहीं हो रे घडवया मैं तो ठाकर जी नाहि हो राधेशा, नाथ, नाथ? यह थोड़ा जलपान तो कर लो भकट में जाई जाड़ सोदावंया भकट जी डर्सन वर्सन कर सके की नहीं कर लेंगे वागे में रहा तो तो फिर हो चुके दर्सन तुम्हें ये लो पहले करो पेट पूजा फिर दर्सन अर्सन होने होंगे तो हो जाएंगे नहीं भाई, हमने तो भगवान के दर्सन करके फिर भोजन का व्रत लिया है। यही तो मैने व्रत लिया है। यात्री को भोजन कराके फिर भोजन करने का। यहाजी तुम्हें देखा यहीं व्रत तोडने को मन हुआ। भक्त नहीं खाओ तो तुम्हें मेरी जान की कसम आप खाले मेरे भाई हम अपने ब्रत को नहीं तोड़ेंगे हम तो संसारी मनुस्य है अपने से भलाय बृत्वत रखे जाएंगे एरे मेरे भाई सुनो इस मंदिर की धजया के सामने ध्यान करके पति-पति दोनों खा लो नहीं भाई नहीं एरे भागत जीजान की कसम देकर प्रेम-पुरोग खिलाने अला कोई नहीं मिलेगा मिलेगा भाई । जरूर मिलेगा मेरे वो नात कठोर नहीं दया के वो सागर हैं भक्तों के रखवाले हैं ये तो यहां गायों का ग्वाला है ठीक है अब तुम्हारी इच्छा यहां रहा तो तुम दोनों मिलके मुझे भुका रखोगे चलता हूँ जय स्रीकृष्ण जय जय सुदा मैया भागत जीव कि भागता है? कि रखवदिष्गे! कि रखवदिष्गे! कि रखवदिष्गे! साल कि निरायं जान, पक्षान बगचान देए! पर महराज, भागत, भोजन कराऊगे, इस भू के सादू को भोजन दोगे पर महराज, पर हमारे पास तो सुखी रोटी के जिवा कुछ भी नहीं अरे बहन, कई दिन से खाया कुछ नहीं, ये तुम्हारी रोटियां मुझे, ये तो पकवान से ज्यादा मीठी लगेंगी पर महराज, पर अलक निरंजन द्वारकदीष की आजे। यह क्यासा चमक कार द्वारकदीष की मूर्थी कहा गई ? भगवान कहा गई ? द्वार कदीश की मूर्ती मंदिन पे से अद्रच हो गई है चलो चलो हम अभी तलाश करें चलो चलो साधू को प्रेम से भोजन कराया तुम्हारा कल्यान हो आपका आशिरवाद महराज लो बहन यह भगवान का प्रसाद है साधू के वचन में विश्वास रखना तुम्हारा कल्यान होगा तुम्हारे वंद कीबरो कामना पूरी होगी आलक्त नेरान जाण अरे यात्रियो यहां आओ- पुझारीजी नमस्कार तुम्हें के हमारे द्वार कधीश की मूर्थि को कहीं देखा अरे पुझारी जी यहांँ आठ आठ दिन से द्वार कधीश के दर्सुन पाने मंदिर में अर्फित प्रशाद यहां कैसे कौन नियां संत हैं या चमतकारी मैं संत नहीं चमतकारी नहीं मैं हूँ अपने नाथ के चरण रज गोरा कुमार एक साधू यहां पधारे थे सूखी रोटियां हमारे पास से खाई कहां गए हमें ख़बर नहीं वाह प्रभू भक्त कि चलिए भक्त राज के बंदिर में परा रहें कि यह चाहूं Rs 2 विट्थल विट्थले-विट्थले-विट्थले-अरे विट्थले-विट्थले गोलव् jeunes स्केइल गें जय बहें जारिताध ही शुकी, जाय! जेशो भाई की बाराद में लड्डू पेड़े अंखाएगे मिलिके रखाएगे महराज, ले जाओ मेरी दुलहन रानी का शिंगार जाके मेरे ससुर जी से कह दो कि जेशो कलदार बाराद लेकर बाजे गाजे के साथ करते चड़के फेरों के बाद से आने वाला है, समझ गए ना? चलो, चलो, चलो जेशो, मुझे दिन भी आशी छोड़के मेरी साथ लेने चला मेरी इस रंगिन चूसनी को भी तो देख आज तक मैं बाल कुवारी हूँ पाल कुवारी, तो रंगिन चूसनी को चूसा कर तू हाँ, चलो, जल्दी करो पेशो, ये तेरा भार घुड़ा पीछे लोटा बोलना, मैं तेरे नाम पे कुवारी बैठी रहूँ क्या क्या मैं तुझे ऐसी कुवारी थोड़ी रहने दूँगा अरे तेरे संग भी ब्या करूँगा, राने पर कप करेगा अरे तेरी मा कहती है ना अभी तू जरा बड़ी हो जा आजाएगी तरी बारी, बड़ी होने तक मेरा घर चलाने वाली रोटियां बनाने वाली तो चाहिए ना मैं क्यों कर चला हूँ पर तेरे गारे को पतला करने के तो मेरी माने भी हां कर दिये अरी गारे को पतला करने से थोड़ी काम चलेगा अरी नादान तो किसी ते पूछ तो सही घर चलाना होना तो रोटियां सेखनी पड़े पानी भरना पड़े कपड़े लत्य धोने पड़े इस तर बिचाना पड़े और कहीं बीमार हो जाओना तो पैर तक दबाने पड़े ब्या की बाद इतने काम करने पड़ेंगे हाँ अब तुम मुझ से चुसनी को निकाल आगे समझ ये बताया है ना सारे घर वाली के काम है कितने ही ऐसे काम होते हैं कान में समझने वाले होते हैं समझी सब काम करने को मैं तयार हूं तू थोड़ी दर सबर लेंए में अपनी मा को मенно Profile अभी यही पर लाती हूं तू जट से जाके पठस्या तेरे लुटने तक मैं वर्गजे को यही पर रोके एकता हूं थेरो, ये तुम नहीं समझोगे, सुनो जमाई राज, मैं यात्रा जाने से पहले अपनी नन्नी रानी का कन्य बहन करती हूँ अब नन्नी कहां रही, नन्नी मुन्नी कली से फूल बनी कन्या को दान देच चुकी आप तो, अब आगे बोलो जिसे बागी के फेरे भी पड़ जाएं अब अगनी की साक्षी कॉल करो, तो ही मेरी यात्रा सफल होगी वहां तक तो तुम्हारे घर में तुम्हारे बच्चे का कोई पालना ना बनने पाए अरे तो सास जी, हम कुवारे ही रहते हैं ब्याये क्यों हां, ये तो तुम जुदा नहीं रह सकते थे ना, इसलिए मैंने साथ रहने का इंजाम कर दिया पाकिसंसार को भोगना मना है ओ, तो फिर पहले के फेरे भी यात्रा के बाद ही आगे फिरवा लेती ही, सास जी मा, क्या हुआ रानी अधुरे फेरे के बाद से एकदम मुझे चक्कर आ गया अब दे दो इसके मुँमें चुसनी को तुम यात्रा से जब वाप तक वापत आओ, चुसनी चूसती ही रहेगी गंगा भाबी, गंगा भाबी, क्या हुआ कहो तो, क्या बात है बोलो न भाबी अरे रानी, तेरे समझने की बात नहीं ले गंगा, एखा, मेरे ठाकुरे तुझे अच्छा दिन दिखाया है तेरा मौका जब आएगा ना, तब समझ पाएगी, समझी मेरा मौका, आ, क्या ये सच है गंगा भाबी ये गंगा भाबी, लड़का होगा तो, नाम मैं रखूंगी नाम रख ले, रख ले, नाम रख ले तो अपने लाल का कब लल्ला का पल्ला बनने वाला है बता जरा नाम बंधिगा बेटा होगा तुझे लेगी कडवी भाबी भगवान में तेरी जबान में मेट मारी है, मेट समझी? अहाहा, अरे ये ले, उस भगत को भगती भजन से पुरसत नहीं रहती, और इसे खिलाने को बेटा चाहिए, अरे होगी काले कारम की कमाई इसकी काले कारम की, हाँ नामदेव महराज की जैओ, भगवान में इनके हाथों से ही परसाद खाया है, सुदर्शन चक्र और बंसरी भगवान ने इन्हें अपने हाथों से सौपी है नामदेव महराज की जैए नामदेव महराज की जैए नामदेव महराज के राजा और महराजा भी शिच्छे हैं अरी अरे लोक तो ये बात भी मानते हैं कि नाम देव महराश्री कृष्ण भगवान के अवतार है। गोरा भगत जाये श्री क्रिष्ण जाये श्री कृष्ण पधारभायो ये मत्के छोड़ो भगत और हमारे साथ पधारो राजसभा में महराज ने बुलाया है। कहा राद सभा कहा गोरा एक माटी खुंदन हारा कुमार मेरा मजाक न उड़ाओ भाई मजाक नहीं गोरा भागत काशी से महान पंडित आए हैं वो लोग आपके साथ ज्ञान की चर्चा करने वाले ज्ञान या ज्ञान वो ऊपर वाला जाने भाई चलो देख रहे हो न भैंट उस दूर्ट के लिए अब राजा के एहाँ से भी बुलाव आ गया भागत दिखता तो है आधा पागल लेकिन उसके पास कुछ गुणड लगता है जनतर मंतर वगएरा वो जानता है क्यों वो बेकार की बाते करती है, तेरे आगे तो यम भी दुहाई मांगे क्या कहा, अरे यम तो दुहाई मांगे यही, वो तुम्हारा मा जाया भाई लगता है न, तो फिर बाजे गाजे के साथ कहीं यम न ले जाए, उसे बचा के रखना जय द्वारीकाधीश, जय द्वारीकाधीश, महराश्री, यह है हमारे गुरा भक्त, गुरा भक्त, यह है हमारे महराश्री नामदेवजी, भगवान के परमुपासक, आपके दर्शन करके पावन हुआ महराज, भक्त राज, महराश्री नामदेवजी, सत्य तथा सत्य, वंध इस जीव तथा शीव का ग्रेट क्या है। इस पर शास्त्र आर्थ करने यहां पता रहे है। शास्त्र तो मैं पढ़ा नहीं। मैं तो कुमहार हूं। माटी खुंते माधव का नाम लेता हूं। लेकिन पूछिये, समझ के उत्तर दूँगा मैं। महराई श्री, पूछो प्रश्न। समुद्र यदि पोखर से पूछे कि उसकी गहराई कितनी, तो उसे क्या जवाब मिलेगा। समंदर हो या पोखर हो, था दोनों की मिल जाती है। पर था नहीं मिलेगी तो एक की, मेरे उन शाम गहन शाम की। वाह, पंडितों के सामने डट कर कुछ बात कर सके, इतना दम तो है इस भक्त में। बताओ गोरा भक्त, तुम्हारा गुरु कौन है। महराज नाम देव जी, जो किसी से पूछो कि तुम्हारा गुरु कौन है, तो यह अभिमान भराशोगनिय सवाल है। गुरु बिना ग्यान नहीं, ग्यान बिना मोक्ष नहीं, यह दाज संत नहीं न भगती है। लेकिन कुछ पूछता हूँ कि एक कसोटी करने वाला पारस है कि पत्थर है। मैं पारस हूँ, इसलिए तुम्हारी परीक्षा करने में यहां आया हूँ। तो किसके प्रताप से पारस हैं, इसका जो ग्यान करा सकें तो कसोटी अपने आप हो जाएगी। मैं स्वयम अपने ज्यान से प्रकाशित हूँ, पंच तत्तु से परे। तिरलोक से न्यारा हूँ, अजर, अमर तथा अविनाशी। अजर, अमर अविनाशी कातो में दास हूँ। पर सद्गुरु से ज्यान पाये बिना ये विचार तो अहंकार म्रगजल समान है। तुम्हारे भीतर कौन बोल रहा है। कौन बुलवा रहा है। बोलने वाला और नहीं परमेश्वर स्वयम है। अज्यानी अंधा तो कहीं और जाके ढूंडे। पर घट घट में मेरे वो घंशाम बोलते हैं। बुलवाते हैं। तथा वही सुनते हैं। ये तो तुम्हारी खोखली विद्या है गोरा भगत। नेरे थोथे सारहीन विचार। जिसमें कोई वेद या शास्त्र नहीं। परमात्मा की प्राप्ति का कोई माग तक नहीं। कृष्ण की प्राप्ति के तो करोडों सूत्र हैं। जिस दिन वेद पुरान कुछ नहीं थे। आदिकाल से त्रिलो के नात के अगम मगोचर जोते सदा प्रकाशमान थी। ऐसा विशाल सृष्ट निर्मान जिसने किया उसको पहचानो महराज। कैसे पहचाने। किस स्वरूप में। यही ये शक्ति है। इसे थाबित कौन कर पाएगा। जिनका स्वरूप चितरते चित्रकार तो ठक जाएं। जिनके गुण लिखते या कहते शेष ब्रह्मा या शार्दा ठक जाएं महराज। उसका सुबूत नहीं होता। गोरा भगत। अब मैं तुम से आखरी प्रश्ण पूछने वाला हूँ। के तुम कुमार हो ला। हाँ, मैं कर्म से कुमार हूँ। पर जन्म से तो समान हैं सारे। कच्चा भरतन तुम किस प्रकार पर रखते हो। इस लखणी की डंडी की ठकोर से। भरतन आप ही बोल उठेगा के मैं पक्का हूँ। अगर बोदा बोले, ठेक रही निकलेगा वो। सुनो गोरा भगत, यह मेरे शिष्षे हैं। इनका मैं गुरू हूँ। क्या तुम बताओगे कि इनमें कच्चा कौन है और पक्का कौन। जैसे आपकी आग्या। मैं सिर पर लकडी के टकोरे मारूं तो बुरा नहीं मानना। बरतन परक्षने हो अगर तो टकोरे मारने पड़ेंगे। क्या तुम बताओगे के लिए मैं भी तैया। शुआ कीजे महराज। आप तो पंडित हो पोजनी हो। मैं आपको कैसे परखू। लो मैं हार मानता हूं। जीत तो मेरे जगदीश्वर की है। नहीं गोरा भगत। तुम्हें सोगंध है श्री हरी की। तुम्हें कहना ही पड़ेगा मैं कच्छा हूं के पक्का हूं। मारो ठकोरा। बोलो बोलो गोरा भगत। मैं कच्छा हूं के पक्का हूं। ज्यानी हूं के अज्यानी हूं। अधूरा हूं के पूरा हूं। बंधन युक्थूं के मुक्थूं। बोलो बोलो गोरा भगत यह तो देव सवा है जूट बोलू तो इश्वर का गुनेहगार कहा हूँ अगर सच कहूं तो सच ही बोलना गोरा भगत अपनी अंतरा आत्मा से चल करोगे तो तुम भगवान से चल करोगे ये सारे संथ तो पक्के और पूर्ण हैं और मैं कच्छे और अधूरे इसका कोई प्रमान मैं मैं हर बात में मैं के हुंकार साबित करती है अहंकारा भिमान के जल्ती ज्वाला में भट्ति के फूल नहीं खिलते पोथे या पुराणों में पढ़ी तोता रठन से केवल दम भी बड़ा है देह के खाली पिंजरे पर ये भगवेवस्त्र पहन तो लिए परमन माटी न रौन दी गई न खून दी गई बोलो नाम देव जी अभी कोई प्रश्ण बाकी है कि शास्त्रा आर्थ पूरा हुआ है नहीं राचन शास्त्रा आर्थ अधूरा होता है इसका तो मुझे आज क्या अनप्राप्त हुआ प्रश्ण पूरे कर लिए वढ़ी आर मान गई धन्य है धन्य है ये नगरी कि जहाँ गोरा भगत समन संत बसते हैं गोरा भगत आज से तुम मेरे गुरू और मैं तुम आज ये क्या माराज मैं तो समस्त संतों के चरण रज हूँ नमन तो मेरे नाद को करो गोरा भागवच्छ। महराज, एक बार प्रेम से बोलो, द्वारीका धीशकी जे। गंगास, मैं तुझसे हमेशा कहता हूँ के तु तेरा ध्यान रखा कर, भगवान ने तेरी इच्छा पूरी कर दी है, तु भी कुछ दिन भक्ति से हरिनाम का भजन कर। अजी तु काम कौन करेगा, कि तुम करोगे, जाओ आबा चलाओ, कोई जो देखेगा, तु कहेगा, कि भगवान से जादा पत्नी की सेवा में लगकर है। अरी नादान, भगवान तो सब में एक जैसे वस्ते हैं। अरी गंगा, एक बात कहूँ, ये तेरी पहली सोबर है, इसलिए तेरे मायके में छोड़ा हूँ तो, तेरे लिए ठीक रहेगा, और मेरे फिकर दूर। भगत, मैं तुमसे कई बार कह चुकी हूँ, कि मैं तुम्हे घर में अकेले चोड़के कई नहीं जाओंगी। बहुत अच्छा, जैसे तेरी मर जी, मुझे सिर्व तेरी चिंता। अपनी मा के संग, यहां बहन जमना को बुलाया है, समझे। तुम्हारी भगती में बादा नहीं पड़ेगी। विठ्थले, विठ्थले, विठ्थले मा, मा, क्या है। इन बिल्ली के बच्चों की मा मर गई है, दूद पिलाओ। अरे, यह सड़े से बिल्ली के बच्चे यहां कहां ले आये तू, जाके डाल दे घूरे पर। नहीं तो ले जाओ उस बांच के घर, इन्हें पिलाएगी दूद। हां, बड़ाया दूद पिलाने वाला बिल्ली के बच्चों को, दूद मुफत आता है क्या, मेहनत पढ़ती है। काकी, हम अगर बिल्ली के बच्चों को दूद पिलाएंगी तो भगवाल हमको भी दूद पिलाएंगे न काकी। हाँ बेटा सुरूर दूद पिलाएंगे सुनो तुम्हे में मत्के में रखता हूँ कल फिर दूद पिलाने आउंगा तब तक यही रहना अच्छा भगत, पढळोस में बुड़ी ब्रामी को ए広ण प्रसाद देखे आते बहुत चार Vittala, Vittala Vittala Radhesa Radhiyay. Radhye Krishna विट्थला, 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 वि काकी, क्या हो बिटा विल्ली के बच्चे मैंने यहां मटके में रखे थे, कमे पाइब और हे भगवान! कच्छे मटके, क्या होने तिरह काकağı ने! भगत! भगत! क्या हुआ? भगत! तुमने विल्ली के दुबच्चे को देखा? कहा थे? मंगल ने यहीं कच्छे मठके मुणी रखा था कच्छे मठके में? यह बगवान, कच्छे मठके तु मैंने आवे लगा दिये आघे औरे, मंगल, क्या हुआ बेटे? क्यों रहा है? क्या हुआ लाए? काका ने, बिल्ली के बच्चे, आवे में चला के मार दिये क्या कह रहा है तू हाई हाई माटी मिले गले में माला मुह में राम का नाम नन्ने मुन्ने बिल्ली के बच्चे तुने आग में जला दिये पापी कही के तेरा सत्यानाश हो जाएगा सत्यानाश हो जाएगा अरे रे मेरे बिल्ली के बच्चे मार दिये भाई यह तो बहुत अभी मैं बड़े मुख्या से फर्याद करता हूं एक बात और है मुख्या से जाके कहना के आज भगतड़े ने मंत्र विद्या की सिध्धी के लिए धूर्तता से मा डाला है बिल्ली के बच्चों को ये मुझ पर छोड़े बहन तू देखना तो तमाशा अभी मुख्या को ले है है जी अनजाना अपरात मेरे शीश चड़े अबनात अरे आज गुरा की अब रू हो हो है मेरे हरी वर तेरे हाथ जी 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 ज है जीरे हरी निराधारों के आधार सत का बेली साब लाए सत का बेली साब लाए सब हमें खिचे थी सारी पॉंच आले पुकारी गौला सब हमें खिचे थी सारी पॉंच आले पुकारी गौला है लाज तो बचाई रे हो सत का बेली साब लाए है जी अपने भगत का करियों ने उत्था है हरी मेरे निराधारों के आधार सत का बेली साब लाए मेरे सत का बेली साब लाए सत का बेली आधारे पुत्र प्रणाद के खोली आधारों तैंगो रिखे दोगा Southern का जलाने बैठी, पूत्र प्रनाद की होली, होली का जलाने बैठी, थे बच्चे का भयोरे बेली, बच्चे का भयोरे बेली सत का बेली सांब रारे, एजी अपने धगत का कर्योरे उठा, है हरी मेरे निला धारों के अधार, सत का भेली सांब रारे, मेरे सत का भेली सांब रारे, ये बिल्ली के बच्चे बचा दे, जीवन को आज तू ला दे, ये बिल्ली के बच्चे बच्चा दे, जीवन को आज तू ला दे, फे में तो मेरी भक्ती ला जे, में तो मेरी भक्ती ला जे सत का बेली सांब रारे, ए जी अपने ठगत का कर्योरे उत्वार, ए हरी में निराधारों के अधार, सत का बेली सांब रारे, मेरे सत का बेली सांब रारे, कर्वारों की ला जे ए हैं तू तू एारे, प्रवार जै, अर्वारों के ला जान दे की ला बेली सांब रारे, कि आज की रहन के लादगार, झाल झाल आप आप मुझे भिखाले भिखाली भिखाले भिखाली भगत तुम्मारी यहांद लड़का हुआ है क्रिश्र बिखाही करनाidor पधाई में मुझे क्या भेरत होगे ये लो माला मुझे बतानी नहीं बनना भगत मुर्चा ये बाँच के लड़का हुआ है ये मेरी नजर के सामने उसे गोद मिखिलाएगी अब ले बेटी, मैं खुआनने तेरी आशा पुरी कर दी, कैसा सुन्दर बेटा दिया बेटी, लड़के को बराबर से समाना, थोड़ा बड़ा हो जाए इसको लेके तो भगत के सहाना जुरूर हमें देटे के शगुन करना है न, अजी भगत, भगते करते करते घर का भी ध्यान रखो अब अकेले नहीं रहे, एक लड़के के बाप बन गए हो लड़का लड़की तो बस भगवान की माया है अच्छा तो भगवान की माया माया रखो चलू बड़ी बेहन, चलू माँ विठ्ठल, विठ्ठल, विठ्ठल भजो राधे, गोविंद, भजो राधे, गोविन्द, बजो लाधे, गोविंद. बाप भजन गै? बेटा सुनके तालियां बजाए. ध्रूअ और प्रलाद को भजपन में ही रामनाम की रट लग गई थी? अजियो, भगवान की भक्ती तुम अकेले करते रहो. अपने लालकी तो मुझे जल्दी से सुन्दर बहु ब्याह के लानी है वहरे संसार का मुहजाल ब्याहो और पच्टाओ, पच्टाओ और ब्याहो ले, देख बेटे, तेरे बापु मुझे ब्याह के पच्टा रहे है ए भगत, देखो मेरे नंदलाल का मुझ, कहो तू, वो किससे मिलता है कहों? मेरे कनहया सा मुझ तुम्हे तु सब में भगवान ही दीखती है तुम्हे मेरी कसम, सच कहो आखों की संदर्ता मुझ से मिलती है न? ये हसता है, तो होड तुम्हारे जैसे लगते है संसार की माया में इतनी मिठास भरी है कि भगवान का संसार में आने को मन करता है नंदलाल राधेश गर में मेरे उजी आ राहे तु जीवन का मेरे सहा राहे तु अमर रहे मेरी आँख का तारा है तू विठ्थल विठ्थल राधे शाम विठ्थल विठ्थल भगट मैं कपड़ी धोली जारी है घर में नंदू सो रहा है जरह ध्यान रखो विठ्थल विठ्थल राधे शाम राधे शाम हे कौन वो कुभार कौन रे करी गर, कौन से हाथों तू घड़ायो, माटी के पुतले, कौन से हाथों तू घड़ायो, कौन से हाथों तू घड़ायो, किसने माटी ये रौंदी, किसने गारा ये रौंदा, किसने तो है चाक पे चड़ायो, माटी के पुतले, कौन से हाथों तू घड़ायो, माटी के पुतले, कौन से हाथों तू घड़ायो, कौन से हाथों तू घड़ायो, छोड़ अरे माया का बंधन, कुंघट का पट खोर, विक्ठल विक्ठल राधे शाम, हे पिता पुत्र पति पतनी जूठे, जूठे ही तू भरमायो, माटी के पुतले, कौन से हाथों तू घड़ायो, हे माटी के पुतले, कौन से हाथों तू घड़ायो, एक गगण को, एक गगण को, हड़वई ओरे, सब बातार खड़े रे, कोई खिलो ना, तूटे कभी ना, कोई पूट पड़े रे, हे अखिल प्रम का फिरे चाति, कोई समझ न पायो, माटी के पुतले, कौन से हाथों तू घड़ायो, किसने माटी ये रोंदी, किसने गारा ये रोंदा, किसने तो हिचात पे चड़ायो, माटी के पुतले, कौन से हाथों तू घड़ायो, माटी के पुतले, कौन से हाथों तू घड़ायो, किसने पुतले, किसने तू घड़ायो, किसने का पंची बोले, किसने तू घड़ायो, किसने तू घड़ायो, किसने तू जन्गों अज़ायो, किसने तू ढ ख़तो कर法ा थेशnew狂न्देश, किस ईड़ायो, कि नऴायो, कई बारी जय जय आए चान रए रार्शादोर से खरेजर बाल न Як कि जय बार्शार थिंगर था जिल हैं अच्तला थ, ऐ दो फे या कर दो जब जब जाँ दो कैना, बक्तला थ, ज कर दो पितला थ, ét बागत, बागत, घर में नंदू नहीं है, कहा गया मेरा नंदू नंदू? घर के अंदर देखा? घर के अंदर? यह क्या हो मेरे लाल, यह क्या हो? यह क्या हो मेरे लाल, अपनी जच्छुदा से मुपत पोड़ मेरे लाल, मेरे लाल, मेरे नंदू हाई हाई नंदू आरे आधर्मी चंडाल ने दूद मुए बेटे को खुचल डाला है इसे देख तो कालू भाईया आरे पापी भगतड़े अगर इस गाउ का राजा पूछेगा तो क्या जवाब देगा मुझसे हुआ आप रात माथ करते हैं मेरे नाद की अमोल भेट मुझा अबागे ने अपने कले लगाने के बदले पहरों तल मिट्टी में रांट डाली यह मेरे किस जन्द के पाप की तुने मुझे सजा दी रगू इस गोरा अपना इसके साथ इतना ही लेंदेन का संब्द अठाा है र्भू की! र्भू की याद करे me! माईया, अब तो धरदीवट जहां मैं रख हुँगा तहाँ बुझ पर मेरे बाप की परचाही फोकर के मुझे दिक्का रहेगी इंक के गोरा तु प्रभू का गुलैगार है तु प्रभू का गुलैगार है तु बगवाल के बगीचे का भूल, मिट्टी में रॉन डाला तुने, मिट्टी में मिला डाला तुने, लंदला, लंदला अजी कहा चले, कहती हूँ लड़का कोई बीमार होके नहीं मरा, पर तुम्हारे पाखंडी भाई ने देवता के भोग की बली चड़ा दिया है उस बच्चे को अरे हट पापी नहीं, कोई पिता पुत्र की हत्या कर सकता है रहने भीडो, रहने भीडो, अभी राजा की सिपाही तो आने वाले ही है, वो इससे तो कैडने बंद करेंगे, तो करेंगे, पर भाई के संग, तुम्हें भी बंद कर देंगे, समझ गए ना, चले है भाई के आंचु बोच्चने गोरा भगत, तुमने अपना सगा लड़का पैरों की नीचे रोन डाला है, ये तुम पर आरोप है महराज, अनजाने से किया पाप यदि छुपाऊं, तो ईश्वर का गुनेहगार कहला हूँ अनजाने से? जी हाँ महराज, जानते हुए कोई पिता नन्ने फूल से अपने हस्ते खेलते बालक की हत्या नहीं करेगा, उतके लाल को कुछ लेगा नहीं अनजाने से हुआ इसका कोई साक्षी? साक्षी, साक्षी तो श्री हरी न्याए तो नजरों से देखने वाले कोई सच मानेगा है महराज, मेरे कुछ ऐसे शक्ति तो नहीं कि साक्षी देने प्रभू को यहां हाजिर कर सकूँ महराज, भगत के बदले कुछ अर्थ कर सकूँ क्या फर्यादी से मैं दो परस्न पूछ सकता हूँ जरूर पूछो भई फर्यादी, गोरा भगत ने लड़के को जान के कुछल डाला ये अपने आँखों से खुद देखा था क्यों हाँ, मैंने खुद देखा कुछलते हुए तो महराज, भगत तो भगवान के नाम की धुन में मस्त था इसे तो ये ख़बर नहीं थी के पैर के नीचे माटी रौंद रहा है के पुत्र के शरीर को पर आँखों से देखते फर्यादी ने, धर्म के आवतार ने, देखते ही इसने बचाया क्यों नहीं उसको इसने क्यों बच्चे को मरने दिया महराज देखते हुए इसने बालक को मरने दिया, यही खुद एक गुना है, गल्ती करके भग के विरुद्ध फरियाद करना यह प्रमान है, केवल इर्शा और अदावत के कारण फरियादी फरियाद दर्वार में लाया है, तो फिर महराज, न्याय की नजर में अब भगत कैसे गुना आगार है तो पन जुलाओं औरे, आली रे गोती है, आली जुलना परियरे बगत लेकी रचे लेकी विजोगां तेरे बगतल की रचे लेकी विजोगां ये तामकी पासू से विजोगां औरे खाली है गोती है, खाली जुलना पल्यूरे तकर फोनात मार्ग मेरा रुपे मेरे बरे तकर फोनात मार्ग मेरा रुपे मेरे बरे दुख़ी भख़े विजोगां वरा दूरी एचोडी नोरी चाने डिलक वरा धूरी एचोरी presumरा दूरी एचोरी नोरी कोनी मेरे काम को बढ़ाए मैं तो जुटी मुटी पिसे अब फर्माओ रे खाली रे गदी रे खाली जुना दूधे के तारा मेरे छाते से उजड़े दूधे के तारा मेरे छाते से उजड़े पिने वाया खान हामूरे खाली रे गदी है खाली जुना मैं तो मेरे की आपा खाली रे जुना ओरे खाली रे खाली बती है खाली जुना खाली रे खाली जुना क्रिश्टी की मूर्ती कहां ले जा रही है? पानी में ठेकने जा रही है पानी में ठेकने? हाँ पानी में ठेकूंगी मैं जिसकी भक्ती के कारण मैंने अपना लाल खोया यह गोध उजड़ गई नादा नी छोड़ गंगा जगत में संतान बिना तो अनेक मनुष्य जीवित है पर प्रभू बिना ये जीवन तो प्राण रहिन हुई काया समान है गंगा प्रभू की घर में प्रतिष्ठा कर दे अब तो इस घर में मैं नहीं या तो ये तुम्हारे भगवन नहीं गंगा तुझे सोगंध है गंगा मेरे प्रभू मुझे वापस लोटा नहीं कहता हूं मुझे दे दे नहीं दोंगी तुमको गंगा तेरी विंति करता हूं मेरे प्रभू मुझे लोटा दे नहीं, कह तो दिये नहीं दूंगी में, नहीं दूंगी में! मेरे प्रभु मुझे लोटा थे, मान जा गंगा, जितना कर कहता हूं मुझे प्रभु दे थे नाथ, आगे न बढ़ो, मुझे जो हाथ लगा, तो तुम्हे तुम्हारे द्वार का धीश की सोगन है गंगा, मेरे नाथ, मेरे प्रभु, मेरे प्रभु, मेरे प्रभु भगत, भगत, मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो आच्छोक के करण, एक मा की ममता, भल भर प्रभु को विसार बैठी, मेरे मुझे जगत के नाथ की जरूर बेज़ जती हुई, मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो मुझे सपर्ष नहीं करना, आच से तेरे मेरे संसार बीच लक्षमन देखा खीच गई है, बस गंगा, इस जन्म में तो इस आच से तेरे सपर्ष करूँ, तो सौ सौ नरकादिकारी क्या लाओं नाथ, मेरे कुछ अपराद है, तुझसे अपराद यह हुआ, कि ममता की व्याकुलता में अभी तूने मुझे कहा है, कि भगत, मुझे हाथ लगाओ, तो तुम्हे तुम्हे द्वारकादीश की सौगंद है, इन द्वारकादीश की सौगंद मैं कदापी नहीं तोड़ सकता मैं कदापी नहीं तोड़ सकता नाथ, नाथ रभू, मेरे नसीब में क्या तुने ये भी लिखा है, लाल को खोया, ग्रहस्ती के सुख सदा को खोये, बेकुसूर हूँ, मुझे सदा मिली है, बेबसी पर आसु बहाँ सदा अजी, गोरा भगत, बेहन, मेमान आये है, प्रणाम, प्रणाम, जम्ना, अरे, नंदू कहा है, अंदर होगा, अब ही लाती हूँ, नंदू, यहाँ नंदू, यहाँ नंदू, नंदू, यहाँ नंदू, भगत, हम से जितना भी बन पड़ा हम लाए है, हाथ के कड़े, और यह पहुची, और यह करधनी, बेहन, घर में नहीं है, नंदू, कहाँ पर है, उझे को खिलाने ले गया, कहाँ गया हो बेटी, बापू, बापू, गंगा, बापू, जम्ना, नंदू, नंदू तो, श्री कृष्ने की गोद, स्वर्ग में वो खेला है, स्वर्ग में, बापू, नंदू रूट के हम से चला गया, सदाकू, बागत, हमें ख़बर तक नहीं की, भक्ती के ध्यान में गवार तक भूल गए, अजी, संधी जी, ओ, संधी जी, अजी, मैं कहूं के धी जमाई में तो जरा अकल का टोटा था, और तुम्हें साथ वरस की उमर में समझ नहीं पड़ी, कि लड़का तो मर गया, फिर व्योहार करने आजाए हो, लो, गंगा बहू, पहनाओ बाप के लाई शकुन वाली सोने की पाची छोकरे को, प।ॉ।।।॥।।।॥।।। बहन, क्यों क्या बात है, बता दे, ना कहे, तो मेरी कसम है बहन, कहने सती चमना, कहने ही सकते तो भले ना कहे, पर मैं तो समझ गई हूँ, भगा सही पूछूँगी, भगती ही प्यारे थी, तो ब्याहे किसले तुम? गंगा, बेटी, क्या बात है गंगा? बाबु! मुझे भुलावे उम्मत रख बता सीधी तरह, मैं आया हूँ से घड़ी से देख रहा हूँ, कि तू और भगत आपस में बात करना तो दूर रहा, पर एक दूसरे को देखते तक नहीं। ऐसा कुछ नहीं बाबु! बाब से छपाएगी। बोल बेटी, दोनों में ऐसी क्या अनबन हो गई है, कि भगत ऐसे दुख देने लगा। भगत दुख देते होते, तो रो के शांत रह जाती, यह पी हर चली आती में। पर ये तो सुख के ब्रिक्ष में दुख के काटे उपचे है। गंगा, सच बात कहें तो समझ में आए ला। बात तो बहुत लंबी है बाबु। बोल बेटी। कहूं, तु मेरी बात मार लोगे। बेटा, तेरे सुक पर तु मैं सब कुछ आरपड करने को तयार हूँ। तो बापु, मेरे जिर पे अपना हाथ रखके कहूं के जो कहूं आप करोगे। गंगा, माता पिता को संतान प्राणों से भी प्यारी होती है। जरा कुछ कह तो बेटी, तेरा बाप ये विनुती करता है। जब ने ऐसे भगत कब ब्या करता हूँ। गंगा, मेरी कसम खाके मुझ करना मत बापू। भगत, अजी भगत। तुम अपने हाथ से क्यों बिस्तर कर रहे हो। यहाँ पर आंगन में। भगत तो हमने भी कितने देखें। पर तुम सबसे निराले भगत निकले हो। यह तो तुम जैसों ने भगत-भगत कहके नाम-भगत रख दिया है। बाकि मैं तो भोले भाव से भगवान का नाम लेता हूँ। तब तो भूले भाव से जंगल में जाकर लगा लो धूनी और राप मल लो। केलाने लोगो बाबा। तुम से पत्न और ग्रसी नहीं समलेगी। सबको समालने वाला तो ऊपर वाला है। भगजी तुम ही मौर बैंदे मेरी बेहन को ब्याने आये थे। तुम्हारा ऊपर वाला नहीं। जमना, ये तो जगत का विवहार है। विवहार है तो विवहार भी निभाओ। जरा मेरी बेहन को अच्छी तरह सुख से रखो। तुम्हारी बेहन सुखी ही है। आहा हाहा। ये तुम्हारा राजवैभाओ। उसके लिए तुम्हारी ये निराली प्रीत, मेरी बेहन को तुम हथेली की छाया में रखते हो, यहाँ वो इतनी सुखी है, इतनी सुखी है कि आंख में आसो ही सुखते नहीं सुख दुख तो मन की भावना है, जाओ, सो जाओ क्यान की गुदड़े ओड़के तुम ही सोते रहो, हम अपने साथ ले जाएंगे अपनी बेहन को, फिर तुम और तुम्हारे भगवान, मिलके मज़े सुरास रचाओ विठ्छले, विठ्छले बेहन, बेहन, भगवान को मैंने मना लिया, मला ले तुम्हें हाँ, ऐसा उल्टे हाथ हो लिया, क्या वो तेरे सामने कभी भी आग उठाके नहीं देखने वाले वहाँ दिंदी आसमान के तारे दिखा दिये, आप तुझे जरा भी दुख नहीं देंगे मेरे और भगत की सुक्तुक की चावी तो अब तेरे हाथ में है जम्ना ले, खरवाली के हाथ में चावी रहती है, गैर घर समालने नहीं आते तुम दोनों में अगर कल कहीं फिर से अन बन हो गई, इसलिए तुम पति-पत्नी को मनाने रोज में या आओ नारी बेहन, ये तो रोज अपने से नहीं होगा जम्ना, अगर तेरे बेहनों जैसा वर्ट तुझे मिले तो नारी बेहन, भगर से कुन व्या करें? जो मैं नहीं भगत से तेरा व्या कर दू बेहन, हटने वाली बात नहीं जम्ना इस घर में तू बहुरानी की तरह आएगी उसी दिन मेरे सुख का सूर जुगेगा बेहन, तू ये क्या कह रही है? तू और भगत, जिस दिन चौरी के नीचे होंगे दिल खूशी से नाचने लगेगा मेरे दिल की पार, बेहन बेहन का जीवन तुझे प्यारा हो तो इसे मान ले, ना नहीं करना नहीं तो इस घर में कोई दिन पालना नहीं बन देगा इस आंगन बंदू लटके फिर से खेलने नहीं आएगा बेहन, जम्ना मैं तेरी बड़ी बेहन तेरे पैर में पढ़के विनिती करते हूँ धेके बात मान ले आगे दे बं तेरे और भगत के संसार पे में अपनी चाया दूर रखूँगी मेरे बात पर बिश्वास कर राजा मेरा घुडी तरके दे। दुल्हा बनके, दुल्हनियां बेहा के गंगा, किसके गिद कह रही है? नहीं कहूंगी न्योता आया होगा कहीं से ब्याह का? किसका ब्याह है बता है? मुझे तुम्हारा ब्यारचाना है गंगा! गंगा कहो के जमना, मैं तु संबन तह कर चुए दीवानी हो गई है क्या? अज जी, आज तो तुम्हे करना है दीवाना अरे गंगा, सो तो होई चुका हूँ प्रभु के नाम के पीछे फिर से ब्याह करोगे, तो प्रभु कहीं दूर नहीं भाग जाएंगे प्रभु तो मेरे रिदय में है पर तेरी मेरी सची प्रित में तीखे कांटे पैदा हो जाएंगे काटे नहीँ, आनन के फूल कھیलेंगे सांगण आने वाली तेरी आँक में कांटे की तरह खटकेंगे गंगा आने वाली आख कशूड नहीं, मेरी आखका और रतन है मेरी सगी माजाए बहन जमना? हाँ, जमना. पराई से नहीं ब्याहूंगी. इसके लिए राजी है, जमना. लेकिन मेरी रजामंदी तो है राधे शाम का नाम. इसमें शाम सुंदर का ही कोई संकेत है. द्वार का धेश की सौगन देकर, मैं तुम्हारा सुख छीन चुकी हूँ. आठ सुख का मार्क संजोया है उन्हों नहीं. गंगा, तेरा और मेरा सुख तो इनहीं सांवरे के चर्णों में समाया हुआ है. यह क्यों भूल गई? भगत, मैंने आज ते तुम्हारे पास से कुछ नहीं मांगा. जीवन में पहले बार ये पल्लू पसा रही हूँ. इनकार करो, तुझी नहीं सकूंगी. अगर हां कहोगे तो… गंगा, इसका जो परिणाम होगा वो जानती है. भगत होकर परिणाम पूछते हो. परिणाम तो प्रभू के हाथ है. नहीं, गंगा, नहीं. शाम गिर्दारी के कंठी के साथ विवा की वर्माला का मेल नहीं सजेगा. भगत, दुआर का धीश के माते तीक और अक्षद तो कर चुकी. सामरे की साक्षी में संबन्ते होगा. गंगा! हां कहो भगत, हां कह दो. नहीं, गंगा, नहीं. नहीं, तुम्हें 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 द्वार का धेश की सागता है. तंदा! यह तुने क्या किया? क्या कह दिया तुने? जगनात, अखिर को जीत कया तू. बस, कोरा को हमेशा हराते रहो. किर्दारी हराते रहो नटवर्क. बहुत धारी है, अरे बापरे. ए रानी, गर्मी तो आ गई, पर तेरी मा नहीं आई अब तक. पर ऐसी गर्मी में मेरी मा कैसे आईगी? क्यों? मा के पैर ने जलेगी? अरे पर यहा अपनी जवानी जली जा रही उसका क्या होगा? ए रानी, हमसे तो ज्यादा यह गधे सुखी हैं, जब चाहे धूल में लोट लगा लेते हैं. इन्हें ना ब्याह की पंचात, ना ही पहनने वड़ने का बखेडा, ना ससुरा, ना सासू. केशाव, कोई बच्चा रो रहा है, भले ही रोने जैसे ही मा दूद पिलाएगी, शांत हो जाएगा, तु मिटी खोद मिटी. केशाव, देखना कितना रो रहा है बेचारा. अरे, अरे, मगर रानी, ले, अगर कोई छुकरा रो पड़े, इसमें आउलाद बिना इस रानी का कलेजा क्यों पिकल जाता है भला, अगर इसकी मा ने वचन की बादा ना डाली होती ना, तो आज तक, आज तक हो जाती एक मुन्ने की मा, अरी रानी, ए रानी, ले, तु कहा अरे, तो जो बादा ऊपर याथ का कुँ रानी, याड करवा, डाली, अरे, तेरा नाम क्या है तेरा नाम बता दे तेरी मा का नाम बताएगा? तेरे बाप का नाम मालूम है? कौन है अधरमी? ए रानी, इसे तो नाही अपने नाम की खबर है, ना मा के नाम की खबर है, ना अपने बाप के नाम की खबर है कुछ बापू, क्या है बेटी? बापू, आज मैं बहुत है खुश हूँ भगत की संग जमना का बया हो इसमृ देखो, भगत, तुम फिरे भोले भाले पर याद रखो तुम जिस भाव से मेरी बडी लड़के के संग बरतते हो उसे भाव से मेरी जमना से तुम बरतो नहीं तो तुम्हें तुम्हारे द्वार का धीश की सवगंद है वह अच्छा मा जैसी द्वार का धीश की इच्छा देखा बहनोई आज तुम्हारे इस भगत भाई का व्या हो गया और तुम्हें नियोता तक नहीं दिया उसने आरे तेरे बहनों इने कोशिश तो बहुत की बारात में शामिल होने की, पर मैं जाने दू तो ना? आरे नई बहु की गोद में था कुर जी लड़का दें, इसमें हमें खुश ही होनी चाहिए, अपने वंश की बेल तो बलेगी अची वंश की बेल जो बढ़ेगी तो तुम्हारी बढ़ेगी से मैं क्यों खुश हो हूँ, अरे घर में एक अभागन तो थी ही, यब दूसरी भी प्याल लाया, निकम्मा कहीं का क्यों क्यों कर रहे हो मुझे यहाँ नीन नहीं आएगी, जम्ना क्यों नीन नहीं आएगी बताएए, केस कारण आज तो प्रथा मिलन भेला है अपने तो, आज पहली रात ही आप मुझसे जम्ना, यह तो जानता हूँ, अनेक आशाएं, उमंगें उत्साथ तरे रिदय में होंगे आज पर इनको पूरा कर पाऊं, विधाता ने मेरे भाग्य में तो लिखा नहीं भाग्य में क्यों नहीं कुछ कारण तो कहो, मेरा भाग्य क्या है, यह मैं जान लू, तो सच कहो मन में हिलोर लेती आशा और खुशिया, मैं शादी किस चुंदरि से सदा के लिए बांध, आपके घर की दासी बनी रहूंगी, ना कहो, तो आपको आपके बस, जम्ना, बस मुझे लगता है, क्या आप मेरी परीक्षा ले रहे है परीक्षा तो तेरे और मेरी भगवान ले रहे है भगवान तक तो मेरी पहुच नहीं, मेरे तो आप आप ही भगवान है कहो तो आंगर में जाकर पड़ी दहू, अगर कहो तो झाल जमना. बसॉत धीरजग क्या गुद्ट पास ढाना हमगी लिए काफार जमना रो नहीं जमना मैं आंसु देख नहीं छकता पहुँच ढल आंसु पहुँच ढल अपने ही हांसे अपनी आसु पहुचू तख्तीर के लिखे लेख आज तक कोई नहीं जान सका, जम्ना ब्याह के बाद हाथ लगाने से कत्रा रहे हो ये बात ही तो, क्यों दूला बन के मंदब में मेरा हाथ हाथ में लेकर साथ फेरे लिए आपने ये बात ना पूछ जम्ना, पीश्वर के लिए मत पूछ आप सूजा, सूजा जम्ना, भैनुट, सवेरा हो गया? जम्ना, भैनुट, सवेरा हो गया? ये बिस्तर नीचे के बिच्छा हुआ है ये तेरे भगसे ही पूछ ले तुजा कर अगर वो ना समझा सके तो पूछ बहन आशकों में भीगे मेरे आचल से जम्ना? किस सुख ही आशा में तुने मेरे शादी के अपने पती के संग? तुआ खोल के खुद देख लिए ये सुख अरे मैं तो अपना मन संसार से मुक्त कर चुकी और तेरे समान कोमल के लिए क्यों सजा पाए? बहन किन जन्मों की बैर चुका रहे है तु? सगी बहन होकर एक पत्थर के संग बांधा मुझको अरे इस उखे कोई में उतारके तो मेरे जीवन विगाळा तुने कहा है ये पकत? राध हे शाम, राध हे शाम तुम्हारे भगवान तुम्हारे समान निर्मोही दया बिना कठोड लगते हैं मुझे तु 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 जीतर जी मार डाला विवा की मेंदी फीकी नहीं पड़ी जी सुलन की उसका रिदय विवा की पहली राध व्योग के धदकते अंगारों से भर दिया जैसे उन श्री हरी की इच्छा गंगा श्री हरी से नहीं आज मैं तुमसे पूछ रही हूँ तुमने क्यों काट देगा तेरा रिदय संसार के मिथ्या मोह से भरा है और मेरा रिदय हरी के रंग-रंगा है ममता का अमृत ही मानव का जीवन आधार है भक्ति की लगन में मेरी गोत का संदर खिलोना रौण चुके तो भी मार लिया था मन को गिरस्तन से मुझे वेरागन बना दिया तो भी मैंने सहलिया उसको यह क्यों करता हूँ कि जिस बेचारी ने कितनी आश्या और उमंगों के संग आज मैंके का आंगत तचकर नए घर में प्रवेश किया उसके हर्मानों की पंक काटकर तदक तरे एगस्तान में तरफता छोड़ दिया तुम अपनी ही कहोगी के मेरे भी कुछ सुनोगी सुन चुकी भगत आज तक बहुत सुन चुकी मुझे बोल लेने दे जम्ना नहीं बोलूगी तो मेरा कलेजा फट जाएगा भें गंगा तेरी सब बाते मेरे सरांखो पर पर मुझे भी एक बात बोलने देगी खुले रास्ते जिसके खजाने पर डाका पड़े यह फर्याद करने कहां जाए हम तीन जन खुले रास्ते लुट गए है इसके साक्षी है एक श्री हरी या फिर जम्ना बोल जम्ना विदा के वक्त तरी माने जो सौगन दी थी जरा बता दे अपनी बैन को बोल जम्ना माने जो भी कहा था बताती हूं जिस भाव से मेरे बड़ी लड़की से बर्तते हो इसी भाव से तुम जम्ना से बर्तो नहीं तो तुम्हें तुम्हें तुम्हेरे द्वार का धिश की सबत है मा, मा, ऐसा क्यूं कहा मा? बोल गंगा बोल, इसमें मेरा क्या अपराद है, मैं क्या करूँ? ये सौगंद तो मा की ममता थी, इसका दूसरा अर्थ ना लगाओ भगत! अपने स्वार्थ के लिए सौगंद के अनेक अर्थ नहीं लगाते गंगा, सौगंद के मर्यादा मैं न रखूँ, तो भगवान कोप करे, और भक्ति के आन जाए! अपने भक्तिक अस्वार प्यार है तुम्हें, मैंने तुम्हें सौगंद दी थी, कि मुझे हाथ ना लगाओ, इसका परिणाम तुम्हें भोग ही रही हूँ, इसमें जमना का क्या दोश, इसने तो नहीं कहा तुमसे, कि मुझे हाथ ना लगाओ! बात बीथ गई है गंगा, कमान से निकला तीर कभी वापस नहीं आता, मैं यही कहती हूँ, कि बात बीथ गई, अब इस घर में एक घड़ी रहना मुश्किल है, बस आज ही हमारे मैके में पहुचा दो, चल बहन, इस मंडब तु ब्याही है, उस मंडब के दोरन सुखे नही बेहन, इस घर की मामता मत कर बेहन, यह तु जीवन भर रोएगी, किन्तु सुख का सूरज नहीं होगेगा, इतना होने के बाद घर से बाहर पैर बढ़ा हूँ, तु मैके के दर्वा से ठिका रहेंगे, चम्ना, बेहन, संसार के सुख दुखे एक समान मान के प्रभू का ना कि एक जए सूरण मैं लगए हना दोगँ मैक झाली ऑूए इक जए एक आली ऑ expressesा दूू आपको बचाने का भी कुछ अधिकार नहीं कवा मेरे नाठ कहा तक गोरा की कशोटी करते रहेंगे किसलिए अपनी अलीला दिकाई ए तेरे नाम से ली मेरे सोगन तेग्ष दुहाई की आठ टूद गई अए साथ से प्रभू, तेरी सिवा मैं नहीं कर सकता अateg hundred कर दो कर दो कर दोख़ू एंख़ू। फजजज एंख़ूू। という फझाणृॹ फजळू? पिकतार만! फजजई! मिकतार नए्टर पाला! न थन्दार! कर दो ऑफ बxico किया है है एव है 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 को आओा है है एसी कुमात तुमें किसने सुजाई बगण कुमति कहा जुक्त है तुम्हारा बगवान तो हजार हाथ वाला है, हाथों का ऐसा टोटा पड़ गिया, कि तुम्हारी हाथों का बलीदान ले उसमें अरे अपने नाद की सावगंद पर, अपने प्राण ने उचावर करूं तो भी थोड़ा है, गंगा, तो भी थोड़ा, विध्धल, विध्धल, आधे शाम कडवी बेन, कडवी बेन, अरे गोरा भगत ने अपने दोनों हाथ काटके फेंग दिये बार, खाली हाथी काट कैके, पैर काट लेता तो मुझे और खुशी होती अरे बेन, तु तो देखती जा, पुरानी ने तो हाथी कटवाया, पर नहीं तो पैर भी कटवा देगी एक दिन अब देखती हूँ, इनके बाप आकर कितने दिन रोटी खिला पाएंगे ये तीन जने हाथ में खपर लेकर भीखना मांगे तो मेरा नाम कालू नहीं अजी कहाँ चले, खबरदार जो उस लूले की खबर लेने वहाँ गए तो कड़वी, देख गोरा मेरा सगा भाई है मैं जानती हूँ, सगा भाई है, बहुत नहीं उमर रहा है सगे भाई पर, उसे देखने को तरस रहे हो, अगर तुम वहाँ गये तो घर में नहीं गुस्ते पाओगे, ये समझ लो अर्यो, आज तक तो मैंने मुँ बंखिये सेहन किया है, पर अब तो हद हो गई तो क्या कर लोगे? मुझे लगी है जमाई, तुमने मेरा कॉल नहीं निभाया, सोबर के वकट मेरी लड़की मरगी होती, तो कहो अपनी बेटी कहा से लाती देखो सासु जी, सोबर के वक्त लड़की मर जायना तो इसमें जमाई का दोश नहीं कहलाता समझे यानि तोम पती पतने मिलके कॉल तोड़ा है यह तुमारा कॉल ही अटपिटा सासु, कि मैं अकेला नहीं तोड़ सकता था इसलिए हमने आमने सामने बैटके खटाक से तोड़ाला उसको नहीं-नहीं मा, तेरो जमाई छोट बोलता है मत जरे माला की कसम खाके कहती हूँ कि मुझे पक्चा पादा नहीं हुआ फिर यह छोकरा आया कैसे दे जवाब, मा की लागली लड़की यह तो हम खान में मिती खोदने गए थे ना यह छोकरा महीं मिला हमको यह बात यह जो बाल सफेद हुए है थूप में नहीं हुए है छोकरे खान में से निकलते हैं क्या अब छोकरां को ता ऐसा है ना कि भगवान की दया हो तो मिल जाते हैं हर जगा अगर खान को अच्छी तरह से खोदा जाए ना तो उसमें से हीरा, मोती, मानिक, सोना, चानी सब कुछ मिल जाते है और मैं तुमारे पैर में पढ़के करतो मेरी साथ यह छोकरा हमारा नहीं साथ जी यह रतन तुमारी लड़की के पैट से पैदा नहीं हुआ हमें परक ना हो तो परगलो तो भी आप मानती नहीं तो लाओ मेरे लड़के को मेरे पास और रखो तुम्हारी लड़की तुम्हारे पास, इस लाल के लिए कोई नहीं माले आओंगा अरे कहा को चल दिये, मैंने बेटी को ब्याया तुमसे, रहले मेरी बेटी का फैसला करो ठीक है, तो बुलाओ जल्दी से तुम पटिट को लगा लेंगे, बाकी के फैरे अरे बाद, हाथ तो तुम्हें सांपती है, मेरी पुझी पूजा ही तो है, पाप के प्रायशित में, मेरे आंसु ही रहे हैं प्रभू, इनको स्विकार करो, इने स्विकार करो सांप रहे भगत, ऐसे बिना खाय रहोगे तो तुम्हारे ये देह कब तक रहेगी, हट छोड़ दो, लो तुम्हें अपने हाथ से खिलाती हूँ नहीं, गंगा नहीं, इस रिदय पर से एक बाप का बोज तो उत्रा नहीं, अब तुम्हें एक और बोज मत बढ़ा, रहने दो, गंगा तुम्हारी अर्धांगनी के नाते, मेरे रिदय में जहरा बासना ये विकार का अंश नहीं गंगा, हाँ, ये गिर्धर तु जरूर देखते हूंगे नात, इनके सामने मैं आपको खिलाने आई हूँ मेरे हाथ से अब खालो भगत, इसमें जहरा आप आपका डाग नहीं लगेगा दाग लग चुका है, इसे मिटाने को तो मैं इनके चरणों में पढ़ा हूँ गंगा, तुम्हारा तो धर्म है अपने पती के प्राण बचाना, लेकिन मेरा तो धर्म है दागर का धीश की सौगंद पर प्राण नेयोचावर करना आपको अपना धर्म प्यारा है, हमें भी हमारा धर्म प्यारा है आप भुखे हों और हम खा ले, ऐसे पापनी या भागनी तो करोड़ों में कोई ही होगी मैं भाग्यवान हूँ, कि मुझे संसार में तुम जैसी जीवन संगीनी मिली है तुम तु मेरे जीवन की गाड़ी के दो पहिये हो, भक्ति के मार्क की जगमगाती सुनहरी ज्योती हो ये मानते हो, तो हमारी एक बात मान लो तुमारे हाथ से भोजन के सिवा, मैं कोई भी बात मानने के लिए तयार हूँ हमारे हाथ से आप भोजन ना किजिए, पर अडोसे पडोसे के हाथ से भोजन में बाधा तु नहीं इसमें कहां आपके अटल निश्चे का मेरु थम तूट पड़ेगा अटल निश्चे के तो जगत में ठिनोरे नहीं पीटते जमना यह तो हमारा तीनों का संगठित तब है, इस बात का भेत, मैं तू तथा गंगा के सिवाए कोई जान जाए, तो तो मेरे हरी के हंसी हो, हंसी भक्ति के हसी कैसी भकत, प्रभु का नाम लेकर अपने हाथ में इसका टोरे को उठाकर यह इतना दूद तो पिलो, आज तक तो हम आपकी मान से रहे, आज क्या हमारे इस दिवात नहीं रखोगे तो अ taraf हमी से ने क्या है, जापकै के प्रविञे हाथ एकिनि हम लिजुत हमारे अगया श्यए, पुण तो मैं पिता हूँ इसे का पिह हूँ उठाव खंग में उओख हमारे टोरी कि पितायों दर्वे में, प्रवख एवाशारे खंग उदारे मेसे त़्से लगा। बिलो भगत, लो, प्रभु सहेता करेंगे, लो भगत, ये क्या हुआ प्रभु, ये कठोर अविचल तब कौन कर रहा है, कि समस्थ ब्रह्मान डोल उठा प्रभु? योगी, यती, तथा तपस्वी का तब जिसके आगे निर्व ठक है, ऐसे भगत की भगती का ये प्रताप है, तो आपको वो भगत देखना पड़ेगा, असंभव, मुत्यू लोग मिमानव बनके रहना तो आपके वश की बात नहीं, वा, आपके वास्ते सरल, और मेरे वास्ते कठिन, मैं तो आउगी ही, देखोते सही, आपके इस भगत की भगती, आपकी हट है, यदि आपको आना ही है, तो चलो, कुमार ना, प्रभू, बहुत खुब शिरयत लग रहा हूँ, अपने वेशकों से देखोो डेवी जी, वेश, प्रभू, ये वेश तो, ये वेश कुमारों का,कुमारण का, हाँ,अ, अब तुम लक्षमी डेवी नहीं, पर तुम हो लश्मी कुमारण, भगवन, मैं लू लश्मी कुमार है ये पोटली सरपकत को जल्वी घजे को हांको कि पहुंचे हम कुमारवारे को चलो भारी है ना ए गोरा भगत भगत भईया आए घर में मेमान आये हुए है आज तो प्रभु के खुरपा हुई आव घर में आव जाओ जाओ तुम अपना ही घर समझो इसे अपना यूक अपने नातेदार भई है आओ भगत भईया बहुत दयाओ भगत भगत भईया, तुम्हारा नाम सुनकर यहाँ पर आए है नाम तो मेरे नाथ का है भाई बात यह है भगत, कि दुख्य हमारे हमाए है हमारे मुल्क में वर्शा भीना सूखा पड़ा है भाई चिंता निकरो भाई, यहीं रह जाओ यह तुम्हारा ही घर है मेरे हाथ नहीं, इसलिए हाथ वाले की जरूरत है मैं मिट्टी खुंदूगा, तुम्चाक को चलाना जिससे मेरे नाथ सब को डाल रोटी देंगे हम सब मिल जुल के खाएंगे भागत भाई, हम तुम्हारे इस उपकार को हर्गिस नहीं भूलेंगे उपकार कौन किस पर करता है भाई, यह तो उपरवाला ही जानता है पर यहाँ आकर तुमने जरूर मुझे पर उपकार किया ना भागत, मुझे शर्मिंद न करो लो भाई, हमारे यहाँ तो यहीं पतले कांजी बनी है भागत, तुम्हारे यागी ये प्रेम से बनी कांजी पीना, मुझे छपपन भाती के भोजन से भी मीठा लगेगा बहन, भागत को भी दो ना? नहीं भाई, आप ही पाओ, हमारा तो महमान ही पहले, फिर हम खाएं ये नियम है भागत, हमारा नियम भी है, कि घर के स्वामी पहले बोजन पाएं हम बड़े धर्म संकट में पल गए भाई भाई, आप ही हमारे भगवान, थोड़ी सी इन्हें भी पिलवा दो तू लो भागत, मैं तुम्हारी हाँ मेमान हूँ, मेरा मान तो तुम्हे रखना ही होगा बहुत अच्छा भाई, मेरे और तुम्हारे नियम तो द्वारी का वाला ही जानता है जैसे तुम्हारी मर्जी लो भागत भाईया, मैं तुम्हे मेरे हाथ से पिलाओं जये द्वारी काधिश प्रभू जये द्वारी काधिश चलो जल्दी चलो पैर तो बढाओ वे इसे खाना नहीं मिलेगा जल्दी जल्दी काम करो ऐसे काम मेरा खाना मिलता है क्या अरे अरे तुम कोई कुमारन हो की कौन हो क्या परतर नहीं सबाल सकती है अरे अरे माधव भाई हमारी भेंड पर बिगड़ो मत यह आंदन इसके लिए नया है न इसलिए खिसले गए तुम्हेने गंगा बैनी से सर पर चुणा है हाँ हाँ तुम्हें बच्पाइ तुम्हें बच्पाइ ठंडे पानी के मटके यह पूर्चितम भॉई ले जा ठंड़ पानी के मटके अरे लिजा शबून के मटके तुम्हें बल्हाय हमपाई है भाई कहिए रुकमनी देवी हमारे भगत की महमानदारी आई पसंद अब रहने भी दीजिये वेकुन में चलोगे के भगत के कुमारवाडे में ही पड़े रहोगे सगा अरे वेकुन से ज़ादा कुमारवाडा तो मुझे बहुत ही प्यारा लगने लगा है प्यारा लगता हो ना फिर में इतना स्वाद खाते हुए जी भरता नहीं वाद अब तुम्हें रसोई करना लचमी बहन अबाए में जी लग डैन अ लग शोने लग नहीं जी दोने वादा एने करना लोगे पुआ हैं करे लोगता के लगले दोले वें है ऐसली करना लोम 높ाता लेखनर रेन zasad ह बोड़े है気ं। और बोज़े है पता है खृ॥ पापापने लुटनी, पहां अ मर गया कालिया? बेहन, यह बेहन, यह तेरे कहने पर बहुत गोरा के घर से यह गहने चुरा लाया हूँ तेरे परसी गोरा भगतवार के फेग दू लाला आखिर ले ही आया तू भाई किसका हूँ अरे मेरा है तू कड़वी का पैन पैन पाकी के भी पैन ले वाँ बड़ी सुन्दर लग रही है ये भी पैन ले माला भी पैन ले बैन अरे पैन ले भीया थेख तो कैसी लगती हूँ अरे बैन तेरे तो शारे शरीर पर काले कोड निकला हुआ ये ये क्या मेरा तो अंग अंग जल रहा है तेरे आंग में काले थब्बे निकल रहा है बचाओ मुझे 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 मुझली मनोहाय, प्रसाद गहन करो, खुवर्धन गिर्धारी, हर वर्षे का दशी का प्रसाद तुम्हें हर से खिलाने के बाद ही मैं खाता हूँ, प्रभु, स्विकारू, प्रसाद गहन करो, बही, नन्विलाल, मेरी टेक तूटेगी, तु मुझसे रूठे हो, स्विकारो प्रभू, स्विकारो, नाराण, नाराण, भक्तराज नामदेव जी, भगवान तो गोरा के यहां चाकर है, उसके आंगन माटी खून रहे, प्रभू का यदि भोग लगाना हो, तो कुमार के घर जाओ, नाराण, नाराण, कोला कुमार के घर चाकर, मुझे क्या सूजी थी, क्या आपके पीछे चल पड़ी, देवी जी, मैंने वही मना किया था, पर तुमने माना ही नहीं, अब यहां आई हो, तो करो यह मजूरी, प्रभू, पर यह मजूरी कब तक करवाओगे, देवी ये तो लक्षमी जी जाने, विश्नु भगवान जाने, लक्षमी जी के भगतो, सोने की थाली में परुसर भांती भांती के भोजन करते हैं, हेरा मोती की सिंगार से सच के, चांदी की झुले जूलते हैं, जहां तक उनकी लक्षमी जी कसोटी ना करें, अजीव भाहा तक, बाकि जो एक बार कसोटी करी, तो यही सारे भक्त दुरंत कहेंगे, कि लक्षमी तो चंचल है, यह तो किसी की रही ही नहीं, और रहेगी भी नहीं, और हमारे भक्त तो, प्रांच जाने तक वो मेरा नाम भूलते नहीं, देवी जी, नारायन, नारायन, प्रभू, अभी आप कितनी और मजूरी करेंगे, अब तो आपके भक्त नामदेव जी, आपकी खोज में यहीं आप पहुँचेंगे, मुनिवर, यह सब खाव आपके ही लगते हैं, नारायन, नारायन, चलो देवी, अपने वेकुंट की तरफ पस्तान करे आपके कारण हमें वेकुंट से मानवलग बहुत पसंद आ गया है, आपको जाना हो ता आप अकेले जाओ, नाराज नहो देवी, मुनिवर ने नामदेव से यहां का पताव ठिकाना बता दिया है, सारा जगत यह जान जाए, इससे पहले हम प्रस्तान कर जाए, यह आपका ग सुने के खड़ाओ, भगत, अजे भगत, क्या बात है, भगत, सोने के खड़ाओ, सोने के मिठी, इस सब कुछ क्या है, पर माधव कहा है, माधव, माधव कहा है, मेरे प्रभु कहा है, यह तो मेरे श्याम की खड़ाओं है, क्या कहा, मेरे द्वारी का अधीश की, मिरनाद की, हाँ, प्रभु स्वयम ही तुम्हारे आकर चाकरी करते रहे, यह उसका प्रमान है, कितना अभागा हूँ, घर आये उ दीना नात को पहचाना नहीं शाकरबन मुझे हाथ से भोजन कराया ऐसे जगतिश्विर को नहीं पहचाना यहां आंगन में मिट्टी खूंदी चाक को चलाया और सावरे मुझे अब चलके चलते वने मेरे नात मुझे अब चलके चलते वने कनया बवसागर में मेरी नाव ऐसे ही मजधार छोड़ कर क्यों आप यू चले गए मेरे नाथ क्यों आप छोड़ गए तुम्हारे दर्शन बिना जीना प्यर्थ है मेरे नाथ तुम्हारे दर्शन बिना जीना प्यर्थ है ओ सामरे मुरारी देखता हूँ मुझसे बाग के कहां तक जाओगे जगती शर्ग कहां तक जाओगे कहां जी बैवो कहां गए मेरे द्वारिका वाले वो कहां गए कहां गए औरे कहां गए औरे कहां गए ओ द्वार का वालो कहां गए ओ द्वार का वालो छोड के मोहन भाग गए ओ मुहे नट खट नंद दुलारो कहां गए ओ द्वार का वालो कहां गए ओ ले कहां गए ओ औरे रादयनल राधय साम कि भगत हुँ मेरी भगत बचाओ आकर नहीं या तारो कि घर आके क्यों छोड़ गे मों को प्रभु आओ जी पधारो कहां गयो द्वार का वारो कहां गयो द्वार। देख नहां गयरे हाथ बिना मैं खैसे पकड़ूं तु है हजार हाथ बारो है मन मंदिर का मुँ में पुजारी तू तो है रखवारो कहां गए उद्वार का वारो काई उद्वा गिए नगता है रखया मना क्वा गेर संद्वा राधे की propose क्वारि आभे शाम जोन कर्द वजलते उद्वा कोशैं ह् रहां राधे सानल तो मैं अ आदेशा मरा देशा मेरे प्रभुजी प्रीत निभालो मेरे प्रभुजी प्रीत निभालो ... ... ... ... ... ... हुआ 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 है तुम्ने हरिवर तु दे दे पालक मेरो दे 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 पालक मेरो फुत्र वियोगी मा को दे दे गोद को खेल नहार पुर्श सरूप हा क्या तुम समझा बातां की नमता हुआ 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 है हुआ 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 जाय हुआ हुआ मेरे सवरे प्रभू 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 प्रभू, ठंग है गुरा भगत, तुमारी भगती, तिथा तुम तिनों की सहन शक्ति की महिमा, जगत में अमर रहेगी प्रभू, आपके नाम से महान कोई महिमा नहीं, आपके चरणों से बड़ा कोई सर्ग नहीं, मुझे मुक्ति प्रदान करो प्रभू भगत, मुक्ति से अधी ग्रिस्ताश्रम महान है, कोरा, आज से तुझे अपने नाम के सौगंद की आन से बंदन मुक्त करता हूँ प्रभू सुख से संसार भोगो, जाकर संसारियों को भगती की महिमा समझाओ, धर्म का मार्ग बताओ जो आए क्या प्रभू, जो आए क्या पलो द्वार का धीश की, भगत गोरा कुमार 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 की, भगत गोरा यह क्या हुआ तुम्हें भाई गोरा इसके पाप फूट निकले हैं भाईया पाप को पुर्णे में बदलने वाले मेरे गिर्धर गोपाल रन छोड़ राय द्वारी का धीश हैं भावी एक बार प्रेम से बोलो राधे क्रिश्न बोलो भावी राधे क्रिश्न बोलो राधे क्रिश्न बोलो भावी राधे क्रिश्न बोलो भावी राधे क्रिश्न बोलो भावी बोलो राधे क्रिश्न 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 मुझे माव करने गोरा बाभी मुझे माव करने मुझे बाप कर दो, बलो दोर कादीश की जय हो जय हो जय हुआ कि जय हो जय हुआए मुझे जय हो जय हो जय हो